Hello everyone, welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स के हमारे एक न्यू लेक्चर में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे ऑक्सफैम इंटरनेशनल रिपोर्ट को। लेकिन उससे पहले आप मुझे एक बात बताएं, क्या आपने मैथ्यू इफेक्ट के बारे में सुना है? शायद ही आपने ये टर्म कभी सुना हो, लेकिन आपने एक लाइन जरूर पढ़ी होगी न्यूज़पेपर में, या फिर किसी सामान्य व्यक्ति से बात करने के दौरान भी आपने ये लाइन सुनी होगी कि जो अमीर व्यक्ति हैं वो समय के साथ अमीर होते चले जाते हैं और जो गरीब व्यक्ति हैं वो समय के साथ और ज़्यादा गरीब होते चले जाते हैं। क्या आपको पता है इसके पीछे क्या फ़र्क करता है, इसके पीछे कौन सा फैक्टर रेस्पॉन्सिबल है? तो इसके पीछे रेस्पॉन्सिबल होता है मैथ्यू इफेक्ट। अब इस इफेक्ट को यदि आप समझ लेते हैं तो आप भी अपनी स्थिति में काफ़ी ज़्यादा सुधार ला सकते हैं। तो चलिए जानेंगे इस वीडियो में कि आखिर मैथ्यू इफेक्ट क्या होता है। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन मैं दे देता हूं हमारे इनिशिएटिव के बारे में। OnlyIAS 2023 के एस्पिरेंट के लिए एक प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज लॉन्च कर रहा है फिफ्टींथ जनवरी से। ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी है, आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। इसमें हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों को ध्यान में रखकर क्वेश्चन को फ्रेम किया गया है। ऑनलाइन प्राइस इसके बहुत कम रखे गए हैं, दो हज़ार रुपये में आपको ये मिल जाती है और ऑफलाइन ये चार हज़ार रुपये में आपको मिल जाएगी। इसमें टोटल थर्टी फोर टेस्ट हैं, जिसमें सेवन टेस्ट आपके सी सेट के इंक्लूड रहेंगे। हम आपको यहाँ मेंटोरशिप सेशन और अप्रोच सेशन भी प्रोवाइड कराएंगे, जिसका ऑब्जेक्टिव होता है आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में गाइड करना कि आप कैसे उस टॉपिक को प्रिपेयर करेंगे। हमारी टेस्ट सीरीज कुछ इस तरीके से फ्रेम की गई है, जिसमें आप यदि हमारे शेड्यूल को फॉलो करते हैं तो आप इसके मल्टीपल रिवीजन करने में सक्षम रहेंगे। और हमने इसमें करंट अफेयर्स को ध्यान रखते हुए पिछले डेढ़ साल के करंट अफेयर्स को इंक्लूड कर दिया है, सो that आप अपनी प्रिपरेशन को बेटर कर सकें। अब ये टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो चुकी है। अगर आपको इसमें एनरोल करना है या आपकी और कोई क्वेरी है टेस्ट सीरीज के बारे में तो आप हमें कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर, और आप हमें मेल भी ड्रॉप कर सकते हैं। अब चलिए वापस आते हैं और समझते हैं आखिर मैथ्यू इफेक्ट किस तरीके से काम करता है। देखिए, मैथ्यू इफेक्ट की हमने एक बात तो समझ ही ली। मैथ्यू इफेक्ट ये कहता है कि जो सोसाइटी का एडवांटेज वाला सेक्शन है वो over the period of time advantage में ही रहता है, और जो डिसएडवांटेज वाला सेक्शन है वो टाइम के साथ डिसएडवांटेज में चला जाता है। लेकिन आपको पता है ये कैसे हो रहा होता है। यदि आप इसी चीज को समझ लें तो आप अपनी स्थिति में सुधार ला सकते हैं। देखिए, जो बेटर क्लास होती है सोसाइटी की, उनका जो इंटेलेक्चुअल कॉन्वर्सेशन होता है वो भी बेटर होता है। आप किसी भी ज्ञानी व्यक्ति से अगर बात करेंगे तो उसका बोलने का तरीका, उसकी बात करने का तरीका आपको एकदम अलग दिखाई देगा। उसके अलावा इन लोगों के पास चूंकि इनकी आर्थिक स्थिति बेटर होती है तो इनकी एजुकेशन भी बेटर हो जाती है, और जब इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बेटर होती है तो इनको हाई पेइंग जॉब्स मिलती हैं, ठीक है। और जैसे जैसे इनको हाई पेड जॉब्स मिलेंगी, इनकी आर्थिक स्थिति और ज़्यादा मजबूत होती चली जाएगी और ये रिच होते चले जाएंगे। वहीं आप दूसरी तरफ बात करें गरीब वर्ग की, जो वीकर सेक्शन होता है सोसाइटी का, उनके पास उनकी एक्सपेक्टेशन जो है वो कम होती हैं, इनके पास आर्थिक संसाधनों का अभाव होता है, इसलिए इनकी जो क्वालिफिकेशन है वो भी कम रह जाती है। और जब क्वालिफिकेशन आपके पास कम है तो ऐसे में आपको लोअर पेड जॉब्स मिलती हैं, जो कि आपको कहीं भी, अ, जो है एडवांटेज नहीं दिलाती हैं। ओके, तो इसी वजह से आप देखेंगे कि लोअर पेड एक तो जॉब है इनकी, ऊपर से इनके ऊपर इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होगा, तो ऐसे में यहाँ पर ये जो गरीब लोग हैं वो और ज़्यादा गरीब होते चले जाएंगे। तो ऐसे में आपको करना क्या है, आप यहाँ क्या सीख सकते हैं, आप ये सीख सकते हैं कि अगर आपने अपनी एजुकेशन पर ध्यान नहीं दिया तो आप इस वाली कैटेगरी में चले जाएंगे। लेकिन वहीं अगर आपको कहीं अवसर दिखाई दे रहा है कि आपको फ्री एजुकेशन मिल रही है, आपको क्वालिटी एजुकेशन मिल रही है, तो आपको उसे ग्रैब कर लेना चाहिए, ठीक है। तो ये आप यहाँ इस इफेक्ट से सीख सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में जब आप एजुकेशन पर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ये बहुत बेनिफिट देता है। चलिए अब बात करते हैं ऑक्सफैम रिपोर्ट की। देखिए ये रिसेंटली अभी पब्लिश हुई है एक दो दिन पहले ही, और इसमें ये बताया गया है कि जो इंडिया की टॉप फाइव परसेंट पॉपुलेशन है उसके पास देश की वेल्थ का साठ परसेंट उपस्थित है, ठीक है। अब ये बहुत ज़्यादा है, आप देख रहे होंगे कि इनइक्वालिटी कितनी ज़्यादा हो चुकी है भारत में। तो इसी चीज़ को हमें यहाँ समझना है। तो सबसे पहले हम जानेंगे आखिर ये रिपोर्ट होती क्या है, फिर थोड़ी सी बात करेंगे ऑक्सफैम इंटरनेशनल के बारे में और इसमें क्या-क्या डेटा बताया गया है और इनइक्वालिटी को हम किस प्रकार कम कर सकते हैं, इन चीज़ों के बारे में हमें यहाँ पे चर्चा करनी है। तो चलिए एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको कुछ कंटेक्स्ट बता देता हूँ। देखिए अभी जो रिसेंटली ये रिपोर्ट पब्लिश हुई है इसमें कुछ ऐसे की डेटा हैं जिसको आप सीधे-सीधे अपने मेंस एग्जामिनेशन में यूज़ कर सकते हैं और इसको आप यूज़ कर सकते हैं जैसे कि पॉलिटी में, ठीक है। पॉलिटी में आपने राइट टू इक्वालिटी के बारे में पढ़ा होगा। तो जब आप राइट टू इक्वालिटी पर क्रिटिकल एनालाइज कर रहे होंगे किसी क्वेश्चन को, तो आपको वहां पे क्रिटिक्स भी लिखने होंगे। तो क्रिटिक्स में आप सीधे-सीधे पता है कौन सा पॉइंट यूज कर सकते हैं, आप ये पॉइंट यूज कर सकते हैं कि भारत में जो रिचेस्ट वन परसेंट पॉपुलेशन है उसके पास देश की कुल वेल्थ का फोर्टी परसेंट उपस्थित है, और जो हमारे बॉटम हाफ पॉपुलेशन है उसके पास टोटल वेल्थ का केवल तीन प्रतिशत उपस्थिति है। तो ऐसे में देखिए कितनी ज़्यादा इनइक्वालिटी है। जो वन परसेंट है उसके पास फोर्टी परसेंट और जो फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन है उसके पास जस्ट थ्री परसेंट। अब बात करें डेटा की कि आखिर ऑक्सफैम इंडिया इस डेटा को जुटाती कहाँ से है। जैसे लोग कहते हैं कि ये रिपोर्ट तो बायस्ड है, भारत की छवि को खराब करने का प्रयास किया जा रहा है। तो ये देखिए डेटा कई जगह से लेती है। एक तो फॉर्ब्स से डेटा लेती है, यहाँ पर रिचेस्ट पीपल की जो वेल्थ होती है उसको दर्शाया जाता है। इसके अलावा क्रेडिट सुइस से भी ये डेटा लेते हैं। गवर्नमेंट के सोर्स भी इनके पास मौजूद होते हैं, जैसे नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस हो गया, या फिर यूनियन बजट में बहुत सारे फैक्ट और डेटा को दिखाया जाता है, वहां से भी ये डेटा को पिक करते हैं और इनको कंपाइल करके ये अपनी रिपोर्ट तैयार करते हैं, ठीक है। उसके बाद कुछ की डेटा समझ लीजिए, इनको भी आप मेन एग्जामिनेशन में सीधे-सीधे यूज कर सकते हैं। यहाँ पर यह बताया गया है कि जो टोटल, जो हमारी टोटल, जो टॉप फाइव परसेंट पॉपुलेशन है उसके पास कंट्री की वेल्थ का साठ परसेंट से भी ज़्यादा मौजूद है, और उसके आगे जो टेन परसेंट आते हैं, मतलब अगर आप जो रिचेस्ट पीपल हैं उसमें 10% लोगों को ले लेंगे तो वो देश की seventy seventy two percent wealth को एक्यूमुलेट करते हैं। ओके, तो ये इनइक्वालिटी काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिल रही है। यदि हम 30% टॉप रिचेस्ट पीपल को ले लें तो उनके पास देश की वेल्थ का 90% मौजूद है। तो केवल जो आ, आप देखेंगे कि लास्ट की 50% पॉपुलेशन बचती है वही सबसे ज़्यादा गरीबी की स्थिति में आपको दिखाई देगी। उसके बाद आप देश की स्थिति को यदि मेजर करने की कोशिश करें, आपने पिछले एक दो साल में काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस किए होंगे, तो जो गरीब वर्ग है उस पर हंगर का इंपैक्ट सबसे ज़्यादा है। भुखमरी की स्थिति आपको उसमें सबसे ज़्यादा दिखाई देगी, उसमें अनएम्प्लॉयमेंट सबसे ज़्यादा है और इन्फ्लेशन का इंपैक्ट भी उन पर सबसे ज़्यादा होता है। जैसे अगर आप एक, एक एग्जाम्पल लें तो रशिया यूक्रेन वॉर के दौरान जो हमारे फूड के प्राइस बढ़े, फ्यूल के प्राइस बढ़े, ठीक है, इसका सबसे ज़्यादा इंपैक्ट किस पर पड़ा? सबसे ज़्यादा इंपैक्ट पड़ा गरीब लोगों पर। और साथ में इनके साथ हेल्थ वाली प्रॉब्लम्स भी होती हैं। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसकी सैलरी बहुत कम है, घर में कोई व्यक्ति बीमार हो गया, ऐसे में उसके कमाया हुआ जो सारा धन है वो उस व्यक्ति के इलाज में ही खर्च हो जाता है और उसकी स्थिति और ज़्यादा खराब हो जाती है, ठीक है। लेकिन यदि आप बिलियनर्स को देखें, भारत के बिलियनर्स इसी दौरान बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहे थे। आप कोविड नाइन्टीन के दौरान देखें या फिर पिछले दो तीन साल में देखें, इनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बेटर रहा है। यदि पुअर्स की बात करें तो पुअर्स को जो हमारी बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं, लाइक आवश्यक वस्तुएं होती हैं, उनको भी वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। स्थिति इतनी ज़्यादा खराब हो चुकी है। और यदि एक हंगर का आपको डेटा दूं तो भारत में 2022 में जो हंगर पीपल की स्थिति है वो 350 मिलियन पहुंच चुकी है, जबकि 2018 में ये केवल 190 मिलियन हुआ करती थी। अब सोचिए हंगर कितनी तेजी से बढ़ा है पिछले 3-4 सालों में, ठीक है। तो ये कुछ की डेटा हैं जिनको आप मेंस एग्जामिनेशन में सीधे-सीधे यूज कर सकते हैं। यदि आप कोई हंगर का क्वेश्चन लिख रहे हैं तो आप इस फैक्ट को यूज कर सकते हैं। इनइक्वालिटी पर आपको कोई क्वेश्चन लिखना है तो आप इन सारे डेटाज को यूज कर सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं कुछ की फाइंडिंग्स पर जो इस रिपोर्ट में बताई गई हैं। जैसे कि सबसे पहले यहाँ बताया है जेंडर इनइक्वालिटी। देखिए इनइक्वालिटी कई तरीके की होती हैं, तो यहाँ बात की गई है पहले जेंडर इनइक्वालिटी की, फिर सोशल इनइक्वालिटी की। तो आपने इसको देखिए, आप पॉलिटी में हम फिर से यूज कर सकते हैं। आपने आर्टिकल 39 पढ़ा होगा डीपीएसपी में, और इसका क्लोज डी जो है डीपीएसपी में वो ये कहता है कि महिलाओं एवं पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाएगा। लेकिन क्या वास्तव में ऐसा है? रिपोर्ट तो कुछ और ही बता रही है। रिपोर्ट में यह बताया गया है कि जिस कार्य के लिए किसी एक पुरुष को एक रुपया मिलता है, वहीं उसी कार्य को करने के लिए महिलाओं को केवल 63 पैसा ही प्राप्त होता है। सो इनइक्वालिटी देखिए कितनी ज्यादा जेंडर इक्वालिटी यहाँ पे दिखाई दे रही है। और यदि हम कुछ क्लासेस की बात करें, लाइक शेड्यूल्ड कास्ट हो गई या फिर रूरल वर्कर्स हो गए, इनकी स्थिति तो और ज्यादा खराब है। इनको तो केवल 55% और 50% तक ही लाभ प्राप्त हो पाता है। जो हमारे मान लीजिए सोसाइटी के एडवांटेजेस सेक्शन है, जिन, जिनके पास अच्छी जॉब है, जिनके पास सैलरी ठीक ठाक आ रही है, उनकी तुलना में इनको केवल 50% के आसपास ही वेल्थ मिल पाती है, तो इनकी स्थिति और ज़्यादा खराब है। यदि हम सोशल इनइक्वालिटी को देखें जो इस रिपोर्ट में बताई गई है, तो इसमें आप मार्जिनलाइज्ड एक कम्युनिटी को देख सकते हैं, लाइक उसमें विमेन्स हो गई, वनवासी लोग जो आते हैं वो इसमें आ जाएंगे, जो मुस्लिम पीपल्स हैं वो भी इसमें इंक्लूड कर लिए जाते हैं। और यदि आप इनफॉर्मल सेक्टर वर्कर्स को भी इसमें शामिल कर लें तो ये सबसे ज़्यादा पीड़ित आपको दिखाई देंगे, सबसे ज़्यादा परेशान दिखाई देंगे, ठीक है, क्योंकि जो हमारे रिचेस्ट पीपल हैं वो ही सारे वेल्थ को अपने पास रख लेते हैं। ऐसे में इन लोगों के पास वेल्थ बनाने के लिए कुछ ऐसा खास रह नहीं जाता, तो ये काफ़ी पीड़ित आपको दिखाई देंगे। इसके अलावा सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो इंडिया में इनइक्वालिटी को बढ़ाने के लिए है ना, वो ये है कि भारत में जो पुअर पीपल्स हैं उनके द्वारा सबसे ज़्यादा टैक्सेस पे किए जा रहे हैं। यस, बिल्कुल सही सुना आपने, इनके द्वारा सबसे ज़्यादा टैक्स इनडायरेक्ट फॉर्म में दिए जा रहे हैं। यदि आप हमारे टोटल टैक्स को देखेंगे, टोटल टैक्स रेवेन्यू, इस रेवेन्यू में पता है सिक्सटी परसेंट जो टैक्स का कलेक्शन होता है वो इन्हीं सेक्शन के द्वारा होता है जो सोसाइटी का कमजोर वर्ग है, क्योंकि आप जीएसटी के माध्यम से बहुत सारी चीज़ों पर टैक्स पे कर रहे होते हैं। ओके, तो ये हो गया। और जबकि इनकी जो नीड है वो भी ज़्यादा होती है। जैसे आप अगर कंपेयर करें रिच पीपल से तो उनके पास बेसिक नेसेसिटी की सारी चीज़ें हैं, उनको कुछ खास खरीदने की आवश्यकता नहीं होती, उनका उपभोग कुछ खास नहीं होता है। लेकिन वहीं गरीब वर्ग को आप देखेंगे तो उनको ज़्यादा सुविधाएं भी चाहिए, उनको ज़्यादा एसेंशियल आइटम भी खरीदने होते हैं, और ऐसे में जब ज़्यादा एसेंशियल आइटम आप खरीदेंगे तो हर एसेंशियल आइटम पर आपको टैक्स भी देना पड़ेगा। तो ये एक प्रॉब्लम बना रहा है भारत में इनइक्वालिटी की। उसके बाद सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो यहाँ तीन चार चीज़ें आप सॉल्यूशन में दे सकते हैं। सबसे पहला तो आप बजट का अलोकेशन ठीक तरीके से करिए। यदि हम अपने हेल्थ सेक्टर की बात करें, मैंने आपको एक एग्जाम्पल भी अभी दिया था कि हेल्थ सेक्टर हमारा बहुत ज़्यादा खराब है। ऐसे में गरीब वर्ग पर इसका सबसे ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि अगर उस घर में कोई भी व्यक्ति गरीब, आ, कोई भी व्यक्ति अगर बीमार हो जाता है तो उसके ट्रीटमेंट में ही बहुत सारा पैसा चला जाता है, ठीक है। हालांकि इसके सुधार के लिए हमारे यहाँ बहुत सारी गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम्स लाई जा रही हैं, प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी आपको क्या करना है, अपने बजट को इसमें बढ़ाना है। और ये बोला गया है यहाँ कि आप 2025 तक अपने टोटल जीडीपी का लगभग ढाई परसेंट हेल्थ सेक्टर में खर्च करिए। उसके अलावा चूंकि एजुकेशन हमारी इनइक्वालिटी को बढ़ावा देती है, हमने देखा कि एजुकेशन से कितना बड़ा इंपैक्ट आ रहा था, मैथ्यू इफेक्ट जब हमने समझा था उसमें इस चीज़ की बात की थी, तो एजुकेशन पर भी आपको बढ़ावा देना चाहिए और ग्लोबल बेंचमार्क के बराबर आपको इसे करना चाहिए। ग्लोबल बेंचमार्क ये कहता है कि आपको अपनी टोटल जीडीपी का छह प्रतिशत एजुकेशन की तरफ लगाना चाहिए। तो आपको इस पर फोकस करना चाहिए। उसके अलावा ऑक्सफैम इंटरनेशनल ये भी कहता है कि हमें रिच पर्सन के ऊपर ज़्यादा टैक्स लगाने चाहिए, क्योंकि वो बेसिकली आपको ज़्यादातर डायरेक्ट टैक्स ही पे कर रहे होते हैं। ऐसे में उनका जो टैक्स रेवेन्यू है वो कम रहता है as compare to poor peoples, तो आपको उस पर बढ़ा देना चाहिए। उसके बाद इन्फ्लेशन जब बढ़ती है तो ऐसे में कुछ कंपनीज को कुछ ज़्यादा ही फायदा होता है, जो फूड कंपनीज हैं वो ज़्यादा लाभ कमा लेती हैं। तो इन्होंने ये सजेस्ट किया कि ऐसी कंपनी जो अप्रत्याशित लाभ कमाती हैं या फिर अचानक से ज़्यादा लाभ कमाती हैं, उनके ऊपर विंडफॉल टैक्स हम लगा के इसको न्यूट्रलाइज करने का प्रयास करेंगे। अब विंडफॉल टैक्स अगर लगाया जाएगा तो ये जितना भी रेवेन्यू यहाँ से कलेक्ट होगा इसको गवर्नमेंट कहाँ एक्सपेंड करेगी, इसको एक्सपेंडिचर के एक्सपेंडिचर किया जाता है, सोशल एक्सपेंडिचर यहाँ पर किया जा सकता है वेलफेयर स्कीम्स के थ्रू, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसको लिख सकते हैं। तो ये कुछ सॉल्यूशंस हो गए। उसके बाद थोड़ी सी बात कर लेते हैं ऑक्सफैम इंटरनेशनल पर, आखिर ये क्या होता है। देखिए, ऑक्सफैम इंटरनेशनल कुछ चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन का एक कन्फेडरेशन है, मतलब एक समूह है जिसमें टोटल 21 इंडिपेंडेंट चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन काम कर रहे हैं। हिंदी में भी चैरिटेबल को चैरिटेबल ही कहते हैं, ठीक है। आप अपने सिलेबस में भी देखेंगे जीएस पेपर टू में, तो वहां चैरिटी नाम का एक टॉपिक लिखा हुआ भी है। अब देखिए, इसके बाद इसमें बहुत सारे पार्टनर्स होते हैं इनके, लोकल कम्युनिटीज़ को भी इसमें शामिल किया जाता है और ये नब्बे से ज़्यादा कंट्रीज में उपस्थिति है इनकी। उसके बाद ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो देखिए, ऑक्सफैम इंटरनेशनल, अभी हमने इतनी सारी बात की कि इनइक्वालिटी को लेकर काम करता है, तो इनका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि हम इनजस्टिस को समाप्त करें। हम भारत में या फिर पूरे वर्ल्ड में जो अन्याय हो रहा है उसको समाप्त करें, क्योंकि अन्याय की वजह से ही पॉवर्टी बढ़ती है और पॉवर्टी बढ़ने की वजह से लोगों की डेथ तक हो जाती है। तो ऐसे में ये इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं। उसके बाद ऑक्सफैम इंटरनेशनल कुछ ऐसे प्रैक्टिकल इनोवेटिव वेज भी फाइंड करने की कोशिश करता है जिससे हम पॉवर्टी को एलिमिनेट कर सकें। उसके बाद ये लाइवलीहुड को बढ़ाने का प्रयास करता है। जब भी कोई क्राइसिस आता है, जैसे कोविड नाइन्टीन आ गया था, तो कैसे हम लाइवलीहुड को बेटर कर सकते हैं, इन सब चीज़ों पर ये फोकस करता है, ठीक है। तो ये हमारा ऑक्सफैम इंटरनेशनल के बारे में पूरा डिस्कशन था। अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी न्यू टॉपिक के साथ। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारे चैनल को। और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर उस डाउट को पूछ सकते हैं। Thank you so much.